क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पे एट और ये एक्सरसाइज के क्वेश्चन चल रहे हैं, चैप्टर आपका वन और चैप्टर का नाम है सॉल्यूशन। तो चलिए एक्सरसाइज के क्वेश्चन को हम कंटिन्यू कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन में कहा जा रहा है एन एंटी फ्रीज सॉल्यूशन। तो सबसे पहले तो मैं आपको यही बता दूं कि एंटी फ्रीज सॉल्यूशन क्या होता है बच्चों। एंटी फ्रीज सॉल्यूशन क्या होता है, जैसे कोल्ड, जहाँ पे कोल्ड बहुत ज़्यादा पड़ती है, कोल्ड में क्या होता है, वाटर क्या होता है, फ्रीज होने लगता है। तो वाटर फ्रीज ना हो तो उसके लिए एक ऐसा सॉल्यूशन तैयार किया जाता है जो कि एंटी फ्रीज हो, यानी कि वो उसको मतलब आइस में कन्वर्ट ना हो। तो यहाँ पे बच्चों एक एंटी फ्रीज सॉल्यूशन बनाने के लिए क्या करा है, यहाँ पर 222.6 ग्राम हमने क्या लिया, एथिलीन ग्लाइकोल लिया। तो यहाँ पे मैं एक डायग्राम में दिखाता हूँ कि यहाँ पे हमने एक सॉल्यूशन बना रहे हैं जिसमें हमने क्या लिया, एथिलीन ग्लाइकोल, जिसका फॉर्मूला आपको गिवन दे रखा है यहाँ पे कितना, C two S six O two, और इसके कितना वेट है, टू टू पॉइंट सिक्स ग्राम। दूसरा इसमें क्या मिलाया, 200 ग्राम वाटर। तो यहाँ पे वाटर को एच टू लिख देते हैं, ये कितना है, 200 ग्राम। देखिए ये चीज़ इसमें डिजोल्व होगी वाटर में, तो यहाँ पे ये पार्ट क्या आपका सॉल्यूट है, सॉल्यूट सॉल्यूट को वेट को हम हमेशा लिखते हैं डब्ल्यू टू से, और ये क्या हमारा सॉल्वेंट, सॉल्वेंट के वेट को लिखते हैं डब्ल्यू वन। तो डब्ल्यू वन हमारे पास 200 ग्राम है और सॉल्यूट जो है वो कितना है, 222.6 ग्राम है। फिर हमें फाइंड करना है कैलकुलेट द मोलरिटी। मोलरिटी का मतलब होता है स्मॉल एम फाइंड करना है, और आपको डेंसिटी दे रखी है, फिर आपको मोलरिटी भी फाइंड करने को कहा जा रहा है। तो चलिए इसको हम स्टार्ट से फिर बार फेयरली कर लेते हैं। तो देखिए हमारे पास जो एथिलीन ग्लाइकोल है वो सॉल्यूट है, सॉल्यूट के वेट को हमेशा आप याद रखना डब्ल्यू टू से लिखना है, और सॉल्वेंट के वेट को हम किससे लिखेंगे, डब्ल्यू वन से, जो कि आपको गिवन है 200 ग्राम। आपको फाइंड क्या करना है, मोलरिटी निकालनी है। मोलरिटी को अगर देखें तो राइट साइड में मैंने फॉर्मूला लिख देता हूँ ताकि आपको करने में आसानी हो। तो यहाँ पे मोलरिटी जो है स्मॉल एम आपको फाइंड करनी है। फिर नेक्स्ट आपको दे रखा है डेंसिटी ऑफ द सॉल्यूशन, और फिर आपको एक क्वेश्चन और फाइंड करवा रहा है मोलरिटी। तो मोलरिटी को हम लिखते हैं कैपिटल एम से। तो फिलहाल हमारे पास जो चीज़ क्वेश्चन में दी गई थी वो हमने यहाँ पे सारी चीज़ें लिख ली है। अब हम एक एक करके फाइंड करते हैं। सबसे पहले बच्चों यहाँ पे स्मॉल एम निकालते हैं। तो देखिए स्मॉल एम निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, नंबर ऑफ मोल्स, ये लिखा हुआ number of moles of solute upon mass of solvent. अब नंबर ऑफ मोल्स निकालेंगे तो नंबर ऑफ मोल्स के लिए हमें क्या चाहिए होता है, गिवन मास सॉल्यूट का upon molar mass solute. Solute कौन है यहाँ पे हमारे पास, एथिलीन ग्लाइकोल है, तो इसका हमें मास चाहिए होगा। मास तो हमारे पास गिवन मास दे रखा है। अब इसका हम पहले क्या निकाल ले, मोलर मास निकाल लेते हैं। तो मोलर मास हम सब निकालना जानते हैं, तो चलिए एक बार और इसको अच्छे से समझ लेते हैं। कार्बन का कितना होता है 12 और 2 है, हाइड्रोजन कितना हो गया सिक्स इंटू वन, और यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है बच्चों 16 है और 2, और इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका आ जाएगा 62 ग्राम पर मोल लीटर।
तो यहाँ पे हमने मोलर मोलर मास निकाल लिया। अब यहाँ पे हम क्या निकालते हैं, स्मॉल एम यानी कि मोलरिटी को हम फाइंड करते हैं। मोलरिटी का फॉर्मूला क्या है, number of moles of solute upon mass of solvent. तो देखिए नंबर ऑफ मोल्स निकालने के लिए हम यहाँ पे फॉर्मूले को ले लेते हैं गिवन मास। गिवन मास को हम यहाँ पे लिख रहे हैं किससे, डब्ल्यू टू यानी कि सॉल्यूट के मास को, और अपॉन मोलर मास यानी कि एम टू, और मास ऑफ सॉल्वेंट को हम किससे रिप्रेजेंट कर रखा है, डब्ल्यू वन से। अब हम इन सब की क्या करते हैं, वैल्यू लगा देते हैं। तो देखिए डब्ल्यू टू की वैल्यू हमारे पास गिवन है टू टू पॉइंट सिक्स और मास मोलर मास हमने निकाला कितना आया सिक्सटी टू। यहाँ पे हम सॉल्वेंट का मास लगाएंगे 200 ग्राम, लेकिन यहाँ बच्चों ग्राम में नहीं लगाना, हमें किलोग्राम में निकाल लगाना है। तो ग्राम को किलोग्राम में बदलने के लिए यहाँ पे थाउजेंड से और डिवाइड करा। अब इसको हम प्रॉपर अरेंजमेंट कर लेते हैं। तो ये ऊपर का जो पार्ट है इसको मैंने डिवाइड की फॉर्म लिख दिया और नीचे वाले को जब हम मल्टीप्लाई में करेंगे तो रेसिप्रोकल करके करते हैं। तो अब इसको हम कैलकुलेट कर लेंगे। तो ये हमारे पास फर्स्ट पार्ट का आंसर आ गया। मोलरिटी हमसे फाइंड करवा रहा था तो मोलरिटी आ गई 17.95 मोल पर केजी। अब हम करते हैं नेक्स्ट पार्ट, जो कि हमें क्या निकालना है, मोलरिटी निकालना है। अब देखिए मोलरिटी निकालने के लिए आपको किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, नंबर ऑफ मोल सॉल्यूट। तो चलिए नंबर ऑफ मोल सॉल्यूट तो हमारे पास ये है यहाँ पर। अब क्या चाहिए, वॉल्यूम चाहिए सॉल्यूशन का। तो क्वेश्चन में कोई भी वॉल्यूम नहीं दे रखा है, वॉल्यूम आप निकाल लेंगे अगर मास और डेंसिटी आपको मालूम है, क्योंकि वॉल्यूम बराबर फॉर्मूला होता है मास अपॉन डेंसिटी। तो मास देखिए आपके पास पता चल जाएगा किसका मास हमें चाहिए, सॉल्यूशन का पूरे का। तो सॉल्यूशन का मास के लिए ये दोनों को हम क्या कर दे, प्लस कर देते हैं। तो मास ऑफ सॉल्यूशन में क्या हो गया, सॉल्यू सॉल्वेंट का मास यानी कि 200 ग्राम और सॉल्वेंट का मास 222.6 ग्राम, इसको ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा 422.6 ग्राम। अब हम वॉल्यूम लगाते हैं। वॉल्यूम का फॉर्मूला कितना होता है, मास अपॉन डेंसिटी। तो मास तो हम निकाल चुके हैं, मास कितना आया आपका 422.6 और डेंसिटी आपको देखिए यहाँ पे गिवन है 1.072 ग्राम पर मिलीलीटर। तो जब हम लगाएंगे तो ग्राम से ग्राम कट जाएगा, तो ये आपका वॉल्यूम आ जाएगा। यहाँ पे बच्चों हम कैलकुलेशन नहीं करेंगे क्योंकि आपसे वॉल्यूम नहीं पूछा गया है। जितना आप कैलकुलेशन करेंगे उतना आपका टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा। तो कोशिश करा करिए बच्चों कि लास्ट में एक ही बार फाइनल कैलकुलेशन करिए, क्योंकि उसको एक ही बार करने में, काट पीट करने में आपको समय कम लगेगा। यहाँ पे भी आप कैलकुलेशन करेंगे फिर आगे फर्दर करेंगे तो दो बार आपको करनी पड़ेगी, टाइम बढ़ जाएगा। तो यहाँ अभी इसको ऐसे ही रहने देते हैं। अब हमें जो चीज़ फाइंड करनी थी हमने उसका फॉर्मूला लिखा। फाइंड क्या करना था, मोलरिटी। तो मोलरिटी का फॉर्मूला हो गया number of moles of solute upon volume of solution. तो ये लिखा हुआ फॉर्मूला है, मैंने इसको यहाँ पे फिर से लिख दिया। अब यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ मोल सॉल्यूट, तो यहाँ पे नंबर ऑफ मोल सॉल्यूट हम ऑलरेडी यहाँ पे फाइंड कर चुके हैं, तो ये तो हम इसको ऐसे ही लिख देते हैं।
यहाँ पर इसकी जगह, और वॉल्यूम हमने निकाला, ये हमारे पास देखिए पूरा बच्चों वॉल्यूम निकला हुआ है, तो मैंने इसको ऐसे लिख दिया। अब आप एक बात नोटिस करेंगे, ये वॉल्यूम हमारा पर मिलीलीटर में निकला है, और जबकि हमें आंसर किसमें निकालना है, लीटर में। तो यहाँ पे पर मिलीलीटर निकालने के लिए हमें यहाँ पे थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा, वो डिवाइड होके पलट के कहाँ चले जाएगा आपका ऊपर, तो यहाँ पे इसलिए थाउजेंड से मल्टीप्लाई करी। अब इसको अगर हम कैल इसको थोड़ा सा प्रॉपर अरेंजमेंट कर दिया, ऊपर वाली जो टर्म थी हमने उसको इस तरह से लिखा और नीचे वाले को हमने डिवाइड को मल्टीप्लाई में करेंगे तो ये पार्ट रेसिप्रोकल हो जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा और 422.6 नीचे, और ये ऑलरेडी पहले से था। अब हम इसको सबको कैलकुलेट कर लेंगे तो ये कैलकुलेट करके आ जाएगा एम बराबर 9.11 मोल पर लीटर। और ये आपका यहाँ पे क्या हो गया, सेकंड पार्ट का जो कि मोलरिटी फाइंड करनी थी उसका यहाँ पे आंसर आ चुका है। और इसी के साथ ये क्वेश्चन यहाँ पे बच्चों हो जाता है आपका।